कि गुद्ध मॉनिंग सुडेंट्स क्लास सिक्सिक साइंस की बूक में हमारे चैप्टर नाइन दा लिविंग ओगनिजम क्रेक्टरिस्टिक्स एंड है यानिकी सजीवों के लक्षण और उनके आवास से चल रहा था ठीक है तो आज की इस वीडियो में हम सजीवों को जो लक् सब्सक्राइब को जो हमारा पार्ट एक और दो था हमने इसमें पढ़ा था कि सभी जीवों को जो बोजन के आवसकता होती है बोजन हमारे लिए और विविन जन्तों के लिए नितांत बहुत आवशक होता है बोजन सजीवों को उनकी व्रध्धी के लिए आवसक गूर्जा बरतान करता है और्गनिजम और नेजी फोर अधर लाइप प्रसेश धेट गो और इंसाट तो उनके नियंतर अंदर होने वाले अन्य जैव प्रग्रेमों के लिए भी ऊड़जा की जो है आवसकता होती है जो बहुजन से प्राप्त होती है इसलिए बहुजन प्रतेक सजीव के लिए बहुत आपको अभी ठीक आता है यू कनोट विर इट एनी मोर इसे आप और नहीं पहन सकते यू मस्ट है ग्रों टॉलर दूरिंग इस देज इसे आप नहीं पहन सकते अन्य वर्सों इन वर्सों में जो है आप जो हैं लंबे हो गए हैं आपको इसका हवास नहीं हो रहा है लेकिन आप आप में हर समय व्रद्धी हो रही है और कुछ वर्सों बात आप व्यस्क हो जाएंगे यंग बन्स और अनिमल्स व्रद्धी करके व्यस्क हो जाते हैं यू गूड शॉरली हैब नोटिस्ट पप्स ग्रोव इंटो अडल्स आपने जो है अवसे देखा होगा कि कुछ्टे के पिल्ले व्यस्क हो जाते हैं चिक हैस्ट फ्रॉम एंग ग्रोज इंटू हैं और एक कॉक एक अंडे से स्पूटित होकर या फूट करके चूजा जो है मुर्गी का बच्चा वह जो है एक व्यस्क मुर्गी या मुर्गा बन जाता है प्लांट्स ऑल्सो ग्रोड लुक अरांड यू एंड सी फ्यू प्लांट्स ऑफ पर्टिक्लर टाइप आपने जो है पॉंद अपने चारों और पाए जाने वाले विभिन प्रकार के पॉंदों का अवलोकन कीजिए इनमें से जो कुछ बहुत चोड़ होते हैं और कुछ विक्सित होते हैं यह सभी व्रद्धी की विन इस्तितियां हो सकती है लुक अट प्लांट्स आफ्टर फ्यू आफ्टर फ्यू डेज एंड वीक्स कुछ जिन्नों और कुछ सब्ता में बाद पॉंदों को देखिए यू में फाइंड एट सम आप देंगे कि उनकी लंबाय में व्रद्धी हुई है ग्रोथ सेम्स टू बी कॉमन टू ओल लिविंग तिंग से अता जो व्रद्धी है वो सजीवों में जो लगातार होती रहती क्या आप सोचते हैं कि निर्जीव बस्तु व्रद्धी प्रद्धि नहीं कर सकते हैं तो अगला हमारा जो लक्षण है डू और ऑल और सब्सक्राइब क्या सभी सजी वो सांस लेते हैं क्या हम बिना सांस लिए जीविद रह सकते हैं वेन वी इन्हेल दे एर मूब सुप्रम आउटसाइड दा आउटसाइड तो दे इंसाड़ वर बोड़ी जब हम स्वांस लेते हैं तो हमारी तो बाहर की वायू शरीर के अंदर जाती है और जम स्वांस छोड़ते हैं तो शरीर के अंदर की वायू बाहर निकल जाती है ठीक है वेन वी ब्रीट आउट देर मुटस फ्रॉम इंसाइड वर बोड़ी तो आउटसाइड ब्रीटिंग इस पार्ट प्रॉसेस कॉल रेस्पेरेशन तो स्वांस लेना स्वांस करिया का एक हिस्ता है इन रेस्पेरेशन सम अब अब ऑफ ऑक्सिजन ऑफ दे एर वी ब्रीट इन इस यूजड बाइड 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 बॉड़ी तो शरी अंदर लेगी वायू की अक्शिजन की कुछ मात्र का उप्योग होता है इस करिया में बनी वी उप्योग होता है प्रोडूस्ट इन दिस प्रोसेस और इस प्रिक्रिया में बनी सुष्ण की प्रिग्राम बनी कारवन डियक्साइड को हम स्वांस के दौरा जो है वह बाहर निकाल देते हैं दो प्रोसेस और ब्रीधिंग इननिमल्स लाइं काउज बैफलोस डॉग्स और कैट्सीज सिमिलर टूमन से और सभी सिजियों के लिए गाय भैस कुता ता बिल्ली जैसे कुछ जन्तूं में स्वाशन के लिए मनिस्ट कित रही होती है अब्ज़र एनिवन ओप इस अनिमल्स दिस लो मोमेंट इंडिकेट्स देट देयर ब्रीधिंग उनकी यह मंद गती उनकी स्वांस लेने की क्रिया को दरसाती है एस परेशन इस इस अनेसरी फॉर लिविंग ऑगनिजम इस दो रैस्परेशन देट बॉड़ी फानली उप्टेंस एनरजी फ्रॉम दफूड इटेक आदान परदान का तरीका बहने हो सकता है जो स्वासन का एक हिस्ता होता है फर एक्जांपल अर्थबॉम ब्रीध दुट्रो दियर इसकिन फीस्ट भी हैव लन्ट है विल्स तू फॉर उसिंग ऑक्सिजन डिजॉल इन वाटर देगिल सब्जॉब ऑक्सिजन फ्रॉम एर ड पॉद्धों की सिर्ण के जहां में गैसों का आधान पड़ता मुख्यता पत्यों द्वारा होता है लीव से टेक इन एर थ्रोट इनी पोर्स इन देम एंड यूज द ऑक्सिजन पत्यों में जो है सूक्स में रंद्र इस्टमेटा कायाता है वह उनमें उनकी द्वारा जो है और जो ऑक्सिजन होती है तरह अक्सिजन का वह वह उनमें रंद्र द्वारा जो है इस्टमेटा द्वारा जो है अंदर लिजाती और अक्सिजन गैस जो है पॉद्धों को द्वार बाहर शूड़ जाती है ठीक है प्रण्द एक्सिजन करते हैं और अक्सिजन प्रदान करते हैं अधान इस प्रसेश और फूद प्रशेशन ब्लाइब बाइब लुद्धों की लिए जो है जो निसकासित आक्सिजन की मात्रा पॉद्धों दारा सवसन में उप्यूब की गई आक्सिजन के अपेक्सा जो बहुत अधिक होती है एस्पेरेशन प्लांट टेक प्लेस डे और नाइट जो यह प्रक्रिया है और अक्सिजन की छोड़ने की पॉद्धों को दर रहे प्रक्रिया जो है दिन और रात दोनों ही निरंतर चलती रहती है ठीक है हुआ हैं हमने तीन सजीवों के लेक्र्ण प्रली आंपड़ लिए हैं कि इस इसस्जीवों को सबिए उद्धी नीकरिया करे की जैसे हमको किसी में टच किया है तो उसको महसूस होना तो उसे ही कette है हम उद्धीबन के प्रति आनुक्रिया करना ठीक है तो इसको हम आपनी कल नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ठीक है यहां से